नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। मैंने शुरू से मोटोरोला के फ़ोन यूज किए हैं। ये मेरे हाथ में Moto G5s plus और अभी जो मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ मोटो पावर वन है। तो मैंने ये दो मोबाइल मोटो की यूज किए हैं। तो मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगा कि इन मोबाइल को क्यों ख़रीदना चाहिए और क्या ऐसे रीज़न है जिनकी वजह से इन्हें नहीं ख़रीदना चाहिए। मतलब दोनों चीज़ें बताऊंगा। ऐसी भी रीज़न है जिनकी वजह से इन्हें ख़रीदना चाहिए और ऐसे भी रीज़न है जिनकी वजह से इन्हें नहीं ख़रीदना चाहिए। और मेरा क्या एक्सपीरियंस रहा चार पाँच साल में इन फ़ोन के साथ। इससे पहले भी एक मोटो था जो ऊपर से ऐसे खुल जाता था, तो वो भी मैंने यूज किया है। तो मोटोरोला का काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा है। पहली चीज़, मोटो मेरा ख़रीदने का सबसे बड़ा पर्पज़ रहता है कि मोटोरोला इंडिया की कंपनी है, मैं अपना पैसा इंडिया की कंपनियों में लगाऊं वो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो सबसे अच्छा रीज़न ये होता है। दूसरी चीज़, मेरे को जो मोबाइल चाहिए थे वो रिकॉर्डिंग के लिए चाहिए थे। मेरे को वीडियो बनानी होती है और मैं मोबाइल से ही हमेशा रिकॉर्डिंग करता हूँ। मोटोरोला के जो मोबाइल के कैमरे होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं। इसके अलावा मोटोरोला का जो बैटरी बैकअप होता है वो सबसे बढ़िया मेरे को लगा है कि मोटोरोला की बैटरी अगर हल्की वाली भी होगी, मतलब कम एम एच की भी होगी तो भी काफ़ी ज़्यादा चलती है, काफ़ी अच्छी पावर रहती है। इसके अलावा मोटोरोला की जो बिल्ड क्वालिटी होती है वो इतनी शानदार होती है, आप देख सकते हैं इतना शानदार बना हुआ होता है, लुक काफ़ी अच्छा आता है। ये अब तो टूट गया है कैमरा, तो इतना अच्छा आता है कि मोटोरोला के फ़ोन को अगर आप दो साल पहले ख़रीदते हो, दो साल बाद भी उसका लुक इतना नया रहता है कि ऐसा लगता है कि फ़ोन नया है क्या। तो ये जो मोबाइल है ये काफ़ी पुराना है, इसका फ्रंट चेंज भी हो गया, एक बार मैंने बदलवा भी लिया है। तो इतना नया लुक आता है, इतना शाइनिंग लुक आता है मोटोरोला के मोबाइल का, वो काफ़ी ज़्यादा मेरे को पसंद है। इसके अलावा इनका बैटरी बैकअप, कैमरा क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। अपडेट टाइम टू टाइम हो जाते हैं, जैसे कि आईफोन में होता है, ऐसे जल्दी जल्दी अपडेट आते हैं और हमें नए नए फीचर देखने के लिए मिल जाते हैं। बहुत सारे मोबाइल में एक इशू मैंने देखा है कि मोबाइल में जो कैमरा होता है वो हाई मेगापिक्सल का होता है, लेकिन दिक्कत कहाँ आती है उसकी कैमरा क्वालिटी की। जब फ़ोटो क्लिक करते हैं तो फ़ोटो फट जाते हैं। लेकिन मोटोरोला में ये खास बात देखी है मैंने कि जो कैमरा क्वालिटी है वो काफ़ी शानदार होती है, भले ही मेगापिक्सल कम है लेकिन कैमरा क्वालिटी काफ़ी अच्छी आ जाती है, वीडियो भी काफ़ी अच्छी बन जाती हैं। तो ये कुछ अच्छाइयाँ मेरे को देखी हैं। इसके चार्जर जो आते हैं वो हाई चार्जर आते हैं जो बड़ी जल्दी मोबाइल को चार्ज कर देते हैं। तो अभी भी मैं जिससे रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ उसकी भी बैटरी पाँच हज़ार एम एच की है। इसका चार्जर काफ़ी ज़्यादा हाई है, सी टाइप केबल है, काफ़ी जल्दी चार्ज कर देता है, रिकॉर्डिंग भी काफ़ी अच्छी हो जाती है। अभी मैं कोई स्टूडियो में नहीं हूँ, कोई लाइटिंग नहीं चल रही, कमरे में कोई लाइटिंग नहीं है, बस एक गेट खुला है तो उसकी धूप आ रही है, उसकी वजह से इतनी अच्छी रिकॉर्डिंग हो रही है।
अब भाई इशू की बात करते हैं, दिक्कत कहाँ पे आती है। पहली चीज़, मेरे को अगर साउंड रिकॉर्डिंग की बात करें, अगर रिकॉर्डिंग करनी है तो साउंड रिकॉर्डिंग इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं हो पाती, आवाज़ इतनी सही रिकॉर्ड नहीं हो पाती जैसा आप देख सकते हैं। कुछ दूसरे मोबाइल की बात करें, उनको भी मैंने यूज किया है, तो कुछ मोबाइल में रिकॉर्डिंग काफ़ी अच्छी होती है जो कि साउंड रिकॉर्डिंग होती है। दूसरी चीज़, इसमें जो कैमरे का जो इशू होता है, क्लियरिटी अच्छी आती है लेकिन पिक्सल सेट नहीं होते जो दूसरे मोबाइल में होते हैं। फीचर्स बहुत होते हैं दूसरे मोबाइल में, इसके कैमरे में ज़्यादा फीचर नहीं है, लिमिटेड फीचर हैं जिन्हें हम यूज कर सकते हैं, और इसके अलावा ज़्यादा कोई फीचर नहीं है जिनका यूज नहीं कर सकते। इसके अलावा आप दूसरी एम आई कंपनी को देखोगे तो इतने ज़्यादा फीचर होते हैं कैमरे में कि कैमरे में जो फ़ोटो क्लिक करते हैं वो अपनी चॉइस से क्लिक कर सकते हैं, इसमें सेटिंग ज़्यादा नहीं होती। इसके अलावा जो सबसे बड़ा इशू लगा है, इसके जो पार्ट्स आते हैं वो काफ़ी ज़्यादा महंगे आते हैं। अगर इसका मेरा चार्जर खो गया, और जब चार्जर खोया तो मैं सर्विस सेंटर गया चार्जर लेने, तो इसका चार्जर छब्बीस सौ रुपये का चार्जर मिल रहा था। तो इतने महंगे पार्ट्स मिलते हैं। इसकी जो बॉडी डलवाई वो ढाई हज़ार रुपये की डली है। मतलब फ़ोन जितने का नहीं होता उससे महंगे, काफ़ी ज़्यादा महंगे, थोड़े बहुत महंगे नहीं, काफ़ी ज़्यादा महंगे इसके पार्ट्स मिलते हैं। तो ये भी मेरे को इशू लगा है। लॉन्ग लाइफ चलता है, ये बात मैं मानूंगा कि आज चला रहे हो, दो साल बाद भी ये उसी तरह से चलेगा, बिल्ड क्वालिटी अच्छी है। तो कुछ दिक्कतें भी हैं जो मेरे को लगती हैं इसके अंदर, तो बाकी का काफ़ी ज़्यादा सही फ़ोन है। अगर आप बजट के हिसाब से देखो तो मोटोरोला के जो फ़ोन आते हैं दस से बारह हज़ार, पंद्रह हज़ार के अंडर में काफ़ी अच्छे फ़ोन आ जाते हैं, मतलब काफ़ी अच्छे से आप उन्हें यूज कर सकते हैं। लेकिन कुछ चीज़ें इशू हैं जो मैं आपको बता चुका हूं कि इसके पार्ट्स काफ़ी ज़्यादा महंगे होते हैं, इनकी साउंड इतनी अच्छी नहीं होती, साउंड रिकॉर्डिंग इतनी अच्छी नहीं होती, वॉइस क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं होती, इनके म्यूजिक की क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं होती, डाउली साउंड होता है इनमें लेकिन वो वाला फील नहीं होता जो कि आजकल के मोबाइल में आ रहा है। कैमरे में ज़्यादा फीचर्स नहीं होते, जैसे इन्होंने फीचर्स दिए उन्हीं को यूज कर सकते हैं। दूसरी कंपनियां काफ़ी ज़्यादा फीचर्स दे रही हैं, लेकिन ये उन लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद रहते हैं मोटोरोला के मोबाइल जिनका ज़्यादा यूज नहीं होता, उनको कॉल करनी है और लंबे टाइम तक फ़ोन को अपने पास रखना है, मतलब एक शो अप के लिए रखना है, चाहे कोई ज़्यादा बिजी आदमी है जो बार बार फ़ोन नहीं बदलना चाहता, तो लंबे टाइम तक आप अपने फ़ोन को रख सकते हैं। इसका रंग तक नहीं उड़ता। मोटोरोला की हर फ़ोन की कहानी ये है, जो ये स्टील के होते हैं यानी किसके बने हुए होते हैं, तो उसका कलर नहीं उड़ता और काफ़ी अच्छे रहते हैं। तो आप लोग भी यूज कर सकते हैं मोटोरोला के मोबाइल, ऐसा नहीं है। लेकिन जो अच्छाइयाँ थीं, जो बुराइयाँ थीं, वो मैंने अपने एक्सपीरियंस के आधार पर आप लोगों को बता दी। तो बस इस वीडियो को मैं यहीं तक रखूँगा। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। और आपकी राय में जो सबसे अच्छा मोबाइल फ़ोन हो वो कमेंट करके बताना, जो आपको सबसे अच्छा फ़ोन लगता है। तो बस यही कहना चाहूँगा कि ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।